हाल समझ से बाहर है बात समझो हाल समझ से बाहर है बात समझो लिखने वाला शायर है बात समझो शुरू के 3-4 दिन वो कितने दर्द में बिताती है शुरू के तीन चार दिन वो कितने दर्द में बिताती है हर दफ़ा दाग अच्छे नहीं होते वो खुद को समझाती है और मंदिर रसोई में मत जाना ये सुनते ही खुद की निगाहों से गिर जाती है और फिर क्या फायदा जलाकर फेक दो ये कानून की मोटी मोटी किताबे जब बलातकारी को फासी नहीं मिलती उस लड़की की आत्मा मर जाती है और ये आशिकों के लिए है अफसान बाई कि छोटी छोटी बात से डर गए जंग में तुम हथियार से डर गए गिले शिक्वे हो जोड का रखती है रिष्टों को मेरी जान तुम प्यार से डर गए मेरी जान तुम प्यार से डर गए और इश्क किया फिर जात से डर गए उसके भाई की एक लात से डर गए इश्क किया और जात से डर गए उसके भाई की एक लात से डर गए महबत मुकमल ऐसे ही नहीं होती मेरे यार तुम उसके बाप के कही हैसियो तोरकात से डिल गए चंद्शियर ऐसा है कि ये खुद के उपर लिखा था तबियत नासाज मर्ज बढ़ता जा रहा है तबियत नासाज मर्ज बढ़ता जा रहा है वैद इकलौता शहर में तू मुझे देखने से कत्रा रहा है उलजन इतनी तुझे कि घर सर पर उठा लिया फिर कहती हो कल खोली है और आज गुलाल नहीं आया आज फ्रेंड्शिप रेया उसके लिए चार लाइन कि मेरी शेय में नजर आते हैं मेरे अपनी मेरी तरक्की पर मुह बनाते है मैं आज भी सब जानकर खामोश बैठा हूँ मेरी जडो को खोदने वाले हैं और एक विकरम बैरागी जी का था मिया पहले बहुत पहले उसी जमी पर लिखा है कि हम भी कभी किसी के साथ हुआ करते थे मिया पहले बहुत पहले उसकी हाँ से दिन को रात कहा करते थे मिया पहले बहुत पहले और आज पलट कर यादों को खंगाल रहा था मैं खुद को बिखरने से संभाल रहा था वो दिन और थे जब हर बात मान लिया करते थे अब समझदार हो गए है वरना पागल हुआ करते थे मिया पहले प्लाइब चार लाइन ऐसा है कि रुक से नकाब उनके हटाया जा सकता था मैं मर रहा था उनको बीमार दिखाया जा सकता था महंधी के लिए अभी वक्त कहां हुआ था यारो मेरे जनाजे में उनको बिलाया जा सकता था मैं आखरी दो लाइन बोल कर समव्ण करता हूं अब इस अब जिल्या सबी के लिए कि हाल समच से बाहर है बात समझो हाल समत से बाहर है बात समझो लिखने वाला शायर है बात समझो झाल झाल